Delhi police ने आम आदमी पार्टी के नेता Najib को पच्चीस लाख की लूट के मामले में गिरफ्तार किया है। पच्चीस साल का Najib जाफराबाद में आम आदमी पार्टी की यूथ विंग का अध्यक्ष बताया जा रहा है। उस पर एक शख्स से गन पॉइंट पर पच्चीस लाख रुपए लूटने का आरोप है। उसके पास से एक बिना लाइसेंस वाली पिस्टल और एक चोरी की बाइक के अलावा छह लाख रुपए भी बरामद हुए हैं। वहीं आम आदमी पार्टी ने उससे किसी तरह के लिंक से इनकार किया है, जबकि दिल्ली बी जे पी प्रभारी मनोज तिवारी ने कहा है कि आम आदमी पार्टी अपराधियों का अड्डा बन चुकी है। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के लापता छात्र Najib अहमद से जुड़े मामले में दिल्ली की एक अदालत आज फैसला करेगी कि इस मामले में जे एन यू के ही नौ छात्रों के लाई डिटेक्टर टेस्ट हो या नहीं। छात्रों के वकील ने कहा था कि लाई डिटेक्टर टेस्ट जब तक स्वेच्छा से ना हो तब तक असंवैधानिक है। जांच एजेंसी ने तेईस जनवरी को जारी अपने नोटिस में दावा किया था कि Najib के बारे में जानकारी पाने के लिए छात्रों का लाई डिटेक्टर परीक्षण जरूरी है। दिल्ली के उपहार कांड में दोषी गोपाल अंसल को आज कोर्ट के सामने सरेंडर करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने गोपाल अंसल की जेल नहीं भेजने की याचिका को खारिज कर दिया था। गोपाल अंसल ने उन्नीस सौ संतानवे में हुए उपहार सिनेमा कांड मामले में अपनी एक साल की जेल की सजा के बाकी वक्त में छूट के लिए याचिका दायर की थी। जाट आंदोलन स्थगित होने के बाद दिल्ली मेट्रो सर्विस सामान्य रूप से चलेगी, लेकिन मेट्रो की येलो लाइन पर चार स्टेशन केंद्रीय सचिवालय, पटेल चौक, उद्योग भवन और लोक कल्याण मार्ग पर स्टेशन से बाहर जाने का रास्ता बंद रहेगा। हालांकि इन स्टेशन से मेट्रो में एंट्री जारी रहेगी। रेलवे ने सुरक्षा एजेंसियों को चिट्ठी लिखकर मुंबई और आसपास सभी स्टेशनों पर अतिरिक्त सुरक्षा की मांग की है। आशंका जताई गई है कि कानपुर रेल हादसे और उज्जैन भोपाल ट्रेन धमाके के बाद मुंबई की लाइफलाइन कही जाने वाली लोकल ट्रेन भी आतंकियों के निशाने पर है। महाराष्ट्र के किसानों की कर्ज माफी की मांग को सी एम देवेंद्र फडणवीस ने सिरे से खारिज कर दिया है। सी एम फडणवीस ने कहा कि किसानों का कर्ज माफ करना संभव ही नहीं। फडणवीस ने महाराष्ट्र विधानसभा में विधायकों की मांग पर जवाब देते हुए कहा कि किसानों का पूरा कर्ज माफ किया गया तो इससे बैंकिंग प्रणाली को बहुत नुकसान होगा। इसे लेकर महाराष्ट्र के बजट सत्र में कांग्रेस, एन सी पी और शिवसेना के विधायक हंगामा कर रहे हैं। शनिवार देर रात सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट के बाद मचे उपद्रव पर पुलिस ने काबू पा लिया है। इलाके में पुलिस तैनात कर दी गई है। आपत्तिजनक फेसबुक पोस्ट के मामले में पुलिस ने एक आरोपी को हिरासत में ले लिया है, जबकि उपद्रव मचाने वालों पर भी केस दर्ज किया गया है। महाराष्ट्र के यवतमाल में एक पुलिस अफसर ने खुदकुशी कर ली। पुलिस अफसर नागेराव शिंदे ने पुसद इलाके में अपने पुलिस स्टेशन में खुद को गोली मार ली। इस मामले की जांच जारी है कि उन्होंने ये कदम क्यों उठाया। बॉम्बे हाईकोर्ट ने फिल्म निर्माता रामगोपाल वर्मा को उनकी फिल्म सरकार थ्री को स्क्रिप्ट राइटर नीलेश गिरकर को सबसे पहले दिखाने का आदेश किया है। नीलेश गिरकर ने इसी साल जनवरी में बॉम्बे हाईकोर्ट में याचिका दायर कर दावा किया था कि राजनीतिक ड्रामे पर आधारित फिल्म सरकार थ्री की स्क्रिप्ट उन्होंने लिखी है, जबकि फिल्म में उन्हें क्रेडिट नहीं दिया गया। महाराष्ट्र के लातूर और मराठवाड़ा इलाकों में बेमौसम बारिश से फसल को काफी नुकसान पहुंचा है। किसानों का कहना है कि खेतों और बागों में उनकी फसल बारिश से बर्बाद हो गई है।